दिवाली का सेल फ्लिपकार्ट और अमेजन के ऊपर स्टार्ट हो चुका है। अगर अभी सेल में नया फोन को परचेस करने के लिए सोच रहे हो तो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद रहने वाला है। पहले से आपको ब्रांड की तरफ से बहुत सारा डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड वगैरह रहेगा तो आपको और भी डिस्काउंट मिलेगा। एक्सचेंज ऑफर भी रहने वाला है, नो कॉस्ट ईएमआई का ऑफर भी रहने वाला है। अगर आपका बजट है थर्टीन थाउजेंड रुपीज, आप थर्टीन थाउजेंड रुपीज में बेस्ट फोन परचेस करने के लिए सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। यार थर्टीन थाउजेंड रुपीज में तो बहुत सारे फोन आता है, लेकिन कौन सा कौन सा बेस्ट फोन रहने वाला है चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ Share करूंगा ऐसे टॉप फाइव फोन जो आता है अंडर थर्टीन थाउजेंड रुपीज में। एक से बढ़कर एक फोन रहने वाला है। Best four G phone, best five G phone, best display वाला फोन, best gaming phone भी आपको मिल जाएगा। शुरुआत करते हैं मेरे लिस्ट की पहला फोन से। आप भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। मेरे लिस्ट में जो पहला फोन रहने वाला है वीवो की तरफ से बेस्ट फोर जी फोन रहने वाला है, जिसका नाम है Vivo T one forty four watt. इस सेल में फोन का जो प्राइस रहने वाला है twelve thousand four hundred ninety nine rupees. और प्राइस के हिसाब से जो स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है वो तो लाजवाब है, जैसे कि six point four four inch full H D plus AMOLED display के साथ आ रहा है और यू शेप नॉच के साथ आ रहा है, एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ आ रहा है, फंटाजोस ट्वेल्व भी रहने वाला है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से सिक्स एटी चिपसेट रहने वाला है, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज में इसका क्लॉक स्पीड रन करता है और सिक्स नैनोमीटर पर बना हुआ है। बेस वेरिएंट जो रहने वाला है four G B one twenty eight G वाला variant, L P D D R four X RAM के साथ आ रहा है। पीछे की तरफ रहने वाला है ट्रिपल कैमरा सेटअप, प्राइमरी जो सेंसर है फिफ्टी मेगापिक्सल, टू टू करके दो सेंसर रहने वाला है और इसका जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है सिक्सटीन मेगापिक्सल, सिंगल स्पीकर के साथ आ रहा है, three point five M audio jack रहने वाला है। यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर है फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी, इनबॉक्स आ रहा है फोर्टी फोर वाट का एडेप्टर के साथ। अगर आप वीवो की लवर्स हो, अगर आपका बजट है सिर्फ थर्टीन थाउजेंड रुपीज, तो Vivo T one forty four watt आपके लिए सबसे अच्छा फोन रहने वाला है। मेरे लिस्ट में जो सेकंड फोन रहने वाला है रेडमी की तरफ से बेस्ट फाइव जी फोन रहने वाला है अंडर थर्टीन थाउजेंड रुपीज में, जिसका नाम है Redmi eleven prime five G phone. इस सेल में इसका जो प्राइस रहने वाला है थर्टीन थाउजेंड रुपीज और प्राइस के हिसाब से फोन जो स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है वो लाजवाब है। जैसे कि डिस्प्ले के साइज की तरफ देखा जाए जो फोन आ रहा है six point five eight inch full H D plus I P S L C D panel के साथ, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन रहने वाला है, लेटेस्ट एंड्रॉइड ट्वेल्व है और म्यू you आई थर्टीन के साथ आ रहा है। मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से सेवन हंड्रेड चिपसेट रहने वाला है, सेवन नैनोमीटर पर बना हुआ है और यहाँ पर जो बेस बैंड रहने वाला है four G B sixty four G वाला variant, L P D D R four X RAM के साथ आ रहा है, U F S two point two का स्टोरेज टाइप रहने वाला है। फोन के पीछे की तरफ है dual camera setup, fifty megapixel, two megapixel और इसका जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है एट मेगापिक्सल, सिंगल स्पीकर रहने वाला है, three point five M audio jack भी रहने वाला है, साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आ रहा है, फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी है और इनबॉक्स आ रहा है एटीन वाट का एडेप्टर के साथ। अगर आपका बजट है थर्टीन थाउजेंड रुपीज, आपको चाहिए रेडमी की तरफ से बेस्ट फाइव जी फोन, तो Redmi eleven prime five G जो फोन है आपके लिए सबसे अच्छा रहने वाला है। मेरे लिस्ट में जो थर्ड फोन रहने वाला है रियलमी की तरफ से सबसे अच्छा फोन रहने वाला है अंडर थर्टीन थाउजेंड रुपीज में, जिसका नाम है Realme Narzo 30 5G phone. हाँ, थोड़ा सा पुराना सा फोन है, लेकिन इस सेल में इसका जो प्राइस रहने वाला है थर्टीन थाउजेंड रुपीज और प्राइस के हिसाब से कमाल की स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है, जैसे कि यहाँ पर रहने वाला है 6.5 inch full HD plus IPS LCD panel, 90 hertz का स्मूथ रिफ्रेश रेट रहने वाला है। इनबॉक्स आता है एंड्रॉइड 11 के साथ, लेकिन यहाँ पर एंड्रॉइड 12 का अपडेट आपको मिल जाएगा। मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 चिपसेट के साथ आ रहा है और यहाँ पर बेस वेरिएंट जो मिलने वाला है four GB sixty four G वाला वेरिएंट। पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, 48 megapixel two two करके दो सेंसर है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा रहने वाला है, सिंगल स्पीकर के साथ आ रहा है, 3.5 एम ऑडियो जैक रहने वाला है, साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आ रहा है, फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी है और इनबॉक्स आ रहा है 18 वाट का एडेप्टर के साथ। अगर आप रियलमी के लवर्स हो, अगर आपका बजट है थर्टीन थाउजेंड रुपीज, रियलमी की तरफ से चाहिए बेस्ट फाइव जी फोन, तो आपके लिए Realme Narzo 30 5G ये जो फोन है सबसे अच्छा रहने वाला है। मेरे लिस्ट में जो फोर्थ नंबर फोन रहने वाला है सैमसंग लवर्स के लिए बहुत ही अच्छा सा फोन अंडर थर्टीन थाउजेंड रुपीज में, जिसका नाम है Samsung Galaxy M thirty three five G phone. इस सेल में इसका जो प्राइस रहने वाला है थर्टीन थाउजेंड रुपीज और प्राइस के हिसाब से कमाल की स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है, जैसे कि six one six inch full H D plus T F T L C D panel के साथ आ रहा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहने वाला है, लेटेस्ट एंड्रॉइड 12 के साथ आ रहा है। और यहाँ पर जो चिपसेट रहने वाला है सैमसंग की तरफ से एक्सिनोस 1280 चिपसेट के साथ आ रहा है, 5 नैनोमीटर पर बना हुआ है। और यहाँ पर जो बेस वेरिएंट रहने वाला है six G B one twenty eight G वाला variant, L P D D R four X RAM के साथ आ रहा है, यूएफएस 2.2 का स्टोरेज टाइप रहने वाला है। फोन के पीछे की तरफ है क्वाड कैमरा सेटअप, प्राइमरी जो सेंसर है 50 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल अल्ट्रावाइड के लिए टू टू करके दो सेंसर है और इसका जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है 8 मेगापिक्सल, सिंगल स्पीकर के साथ आ रहा है, 3.5 ऑडियो जैक रहने वाला है। यहाँ पर रहने वाला है side mount fingerprint sensor, six thousand M H की बैटरी है और ये जो फोन है 25 वाट का एडेप्टर को सपोर्ट करता है। अगर आप सैमसंग के लवर्स हो, अगर आपका बजट है थर्टीन थाउजेंड रुपीज, तो आप आंख बंद करके Samsung Galaxy M thirty three five G को परचेस कर लीजिए। मेरे लिस्ट का लास्ट और सबसे अच्छा फोन रहने वाला है अंडर थर्टीन थाउजेंड रुपीज में, जिसका नाम है Poco M four Pro five G phone. इसका प्राइस आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा, इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज रहने वाला है और प्राइस के हिसाब से कमाल की स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है, जैसे कि इसका डिस्प्ले रहने वाला है six point six inch full H D plus I P S L C D panel, 90 hertz का स्मूथ रिफ्रेश रेट रहने वाला है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी रहने वाला है। और यहाँ पर जो चिपसेट रहने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से 810 चिपसेट, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। यहाँ पर रहने वाला है L P D D R four X का रैम, यूएफएस 2.2 का स्टोरेज टाइप। फोन के पीछे की तरफ रहने वाला है डुअल कैमरा सेटअप 50 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल, सेल्फी कैमरा जो रहने वाला है 16 मेगापिक्सल, डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ आ रहा है, 3.5 ऑडियो जैक रहने वाला है, साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आ रहा है, फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी है और इनबॉक्स आ रहा है 33 वाट का एडेप्टर के साथ। अगर आप पोको की लवर्स हो, अगर आपका बजट है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज या इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज के आसपास में, तो आप जरूर इस फोन को परचेस कर सकते हो। जो फोन है सस्ते में फाइव जी ऑफर कर रहा है और मैं कहने वाला हूँ प्राइस के हिसाब से अच्छा गेमिंग फोन भी रहने वाला है। तो ये तो था टॉप फाइव फोन का लिस्ट। तो आपको कौन सा फोन अच्छा लगा है, कौन सा फोन आप बाय करने के लिए सोच रहे हो, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन तो अलग-अलग रहता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, मेरा समझाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर सकते हो। आपका एक लाइक इस वीडियो को बूस्ट करने के लिए बहुत ज्यादा मदद करता है। ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके रख दीजिए।